Hello friends, welcome back to the channel IndoLogus. आज की इस वीडियो में हम कवर करेंगे musician and gharana. तो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाला है फ्रेंड्स, अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं। तो स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स बिना किसी देरी के हमारी वीडियो। फर्स्ट ऑफ ऑल देखेंगे घरानास। तो फर्स्ट घराना है ग्वालियर घराना, इसके फाउंडर हैं नाथन पीर बख्श। फेमस musician की बात करें कृष्णा राव शंकर पंडित एंड राजा भैया पूछ वाले इसके फेमस musician हैं। नेक्स्ट घराना है आगरा घराना, इसके फाउंडर हैं हाजी सुजान खान एंड उस्ताद खांगे खुदा बख्श। फेमस musician की बात करें तो खादिम हुसैन खान, फयाज खान, जोहराबाई एंड भारती प्रताप एंड वसीम खान, वसीम अहमद खान इसके फेमस musician हैं। नेक्स्ट घराना है अतरौली घराना, जो कि जयपुर राजस्थान का घराना है, अतरौली घराना। फाउंडर इसके हैं अलादिया खान। फेमस musician की बात करें तो फेमस musician है फ्रेंड्स मल्लिका अर्जुन मंसूर, किशोरी अमोनकर एंड रघुनंदन पणसीकर, अश्वनी भिड़े देशपांडे भी इसकी musician है। नेक्स्ट घराना है सहवान घराना, जो कि रामपुर यूपी का घराना है। इसके फाउंडर हैं उस्ताद इनायत हुसैन खान। तो कौन थे इसके फाउंडर? उस्ताद इनायत हुसैन खान इसके फाउंडर थे। एंड फेमस musician की बात करें निसार हुसैन खान हैं एंड रसीद खान हैं। नेक्स्ट घराना है मेवाती घराना। मेवाती घराना के फाउंडर थे उस्ताद खांगे नज़ीर खान, जो कि जोधपुर से हैं। इसके फेमस फाउंडर थे, इसके फाउंडर थे। और फेमस musician की बात करें पंडित जसराज हैं, कलानाथ है, कला रामनाथ हैं, पंडित अभ्यंकर एंड पंडित अरविंद ताटे। किराना घराना की बात करते हैं फ्रेंड्स, तो किराना घराना के फाउंडर थे अब्दुल करीम खान। फेमस musician इसके हैं सवाई गंधर्व, गंगूबाई हंगल एंड फिरोज दस्तूर, पंडित भीमसेन जोशी, ये फेमस इसके किराना घराना से रिलेट करते हैं। सुरेश बाबू माने, अब्दुल करीम खान एंड हीराबाई बदोलकर और प्रभा अत्रे, तो इसके फेमस घराना से रिलेट करते हैं, जो कि फेमस musician हैं। अब क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Pandit Ravishankar belong to which gharana? Pandit Ravishankar का संबंध किस घराने से है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी मेहर घराना। तो मेहर घराना से रिलेट करते हैं पंडित रविशंकर। इंस्ट्रूमेंट है इनका सितार, तो सितार वादक है जिनकी पिक्चर आप देख सकते हैं। भारत रत्न अवार्ड इन्हें 1999 में, पद्म विभूषण 1981 में, पद्म भूषण 1967 एंड रेमन मैग्सेसे अवार्ड 1992 में दिया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, Pandit Jasraj is relate to which gharana? Pandit Jasraj का संबंध किस घराने से है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, मेवाती घराना। तो मेवाती घराना से रिलेट करते हैं पंडित जसराज। पद्मश्री इन्हें 1975, पद्म भूषण 1990 में और 2000 में पद्म विभूषण दिया गया था। संगीत नाटक एकेडमी अवार्ड 1987 में दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Pandit Bhimsen Joshi is relate to which gharana? Right answer है friends option number B, Kirana gharana. तो किराना घराना से रिलेट करते हैं। He is famous for the khayal form in the singing. तो ख्याल फॉर्म के लिए फेमस हैं पंडित भीमसेन जोशी। अगर बात करें इनके अवार्ड की तो अवार्ड इन्हें दिया गया था पद्मश्री 1972 में और पद्म भूषण 1985 में, पद्म विभूषण 1999 में एंड भारत रत्न अवार्ड भी इन्हें दिया गया है फ्रेंड्स नाइनटीन सॉरी 2009 में। तो 2009 में इन्हें भारत रत्न अवार्ड दिया गया था, ये भी आप ज़रूर से याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Sharafat Hussain and Latafat Hussain is are relate to which gharana? तो इसका राइट आंसर है friends option number D, Agra gharana. तो आगरा घराना से रिलेट करते हैं शराफत हुसैन एंड लताफत हुसैन। शराफत हुसैन की बात करें, भारत रत्न सॉरी पद्मश्री अवार्ड इन्हें 1983 में एंड संगीत नाटक एकेडमी इन्हें 1985 में दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Gangubai Hangal relate to which gharana? तो गंगूबाई हंगल की पिक्चर आप देख सकते हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर रहेगा। किराना घराना से ये रिलेट करती हैं और ये सिंगिंग सिंगिंग करती थी, तो सिंगल थी, सिंगर थी इंडिया की। तो क्लासिकल सिंगर आप याद रखिएगा, फेमस। पद्म भूषण इन्हें 1971 में, पद्म विभूषण 2002 में एंड संगीत नाटक एकेडमी अवार्ड 1973, संगीत नाटक एकेडमी फेलोशिप अवार्ड 1996 में दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Pandit Birju Maharaj belong to which gharana? तो पंडित बिरजू महाराज का घराना है ऑप्शन नंबर सी, कालका बिंदादीन घराना। तो कालका बिंदादीन घराना ये कहाँ का घराना है? लखनऊ का घराना है। तो काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा गया है पंडित बिरजू महाराज से, तो ये लखनऊ घराना पूछा जाएगा आपसे या फिर कालका बिंदादीन घराना, दोनों ही आप याद रखिएगा फ्रेंड्स, लखनऊ का ही घराना है। इनको संगीत नाटक एकेडमी अवार्ड 1986 में दिया गया, पद्म विभूषण 1986 में एंड काला सॉरी कालिदास सम्मान 1987 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Prabha Atre belong to which gharana? Prabha Atre का संबंध किस घराना से है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, किराना घराना। तो किराना घराना से रिलेट करती हैं प्रभा अत्रे, जिनकी पिक्चर आप देख सकते हैं। संगीत नाटक एकेडमी अवार्ड इन्हें 1991 में, पद्म भूषण 2002 में एंड पद्मश्री 1990 में दिया गया था। और पद्म विभूषण इन्हें कब दिया गया है? 2022 में। तो 2022 में इन्हें पद्म विभूषण भी दिया गया है, इसलिए करंट में पूछा जा सकता है आपसे। घराना कौन सा है? किराना घराना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Ustad Amir Khan belong to which of the following gharana? तो उस्ताद अमीर खान इनका घराना है ऑप्शन नंबर बी इंदौर घराना। तो इंदौर घराना से रिलेट करते हैं और ये फाउंडर थे, founder of the Indore gharana, तो इन्हें फाउंडर भी कहा जाता है उस्ताद अमीर खान को। पद्म भूषण इन्हें 1967 में, प्रेसिडेंटल, सॉरी प्रेसिडेंटल अवार्ड 1971 में, संगीत नाटक एकेडमी अवार्ड 1971 में दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब्दुल करीम खान किस घराने से संबंधित है? Abdul Karim Khan belongs to which gharana? Right answer है ऑप्शन नंबर सी किराना घराना। तो किराना घराना से रिलेट करते हैं अब्दुल करीम खान। और अब्दुल वाजिद खान, वहीद खान, अब्दुल वहीद खान एंड अब्दुल करीम खान ये फाउंडर थे किराना घराना के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Thumri singer Girija Devi belongs to which among the following gharana? Thumri गायिका गिरजिया देवी निम्नलिखित में से किस घराने से संबंधित है? इसका राइट आंसर है फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी बना, बनारस घराना। तो बनारस घराना से रिलेट करती हैं ठुमरी गायिका गिरजिया देवी, इनकी पिक्चर आप देख सकते हैं। पद्मश्री अवार्ड इन्हें 1972 में, पद्म भूषण 1989 में, पद्म विभूषण 2016 में, संगीत नाटक एकेडमी अवार्ड 1977 में and Sangeet Natak Akademi fellowship award 2010 में दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Pandit Hari Prasad Chaurasia is relate to which gharana? इनकी पिक्चर आप देख सकते हैं, पंडित हरि प्रसाद चौरसिया रिलेट करते हैं ऑप्शन नंबर डी बनारस घराना से। और किसके कौन सा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है? फ्लूट। तो बना या बांसुरी या फिर फ्लूट बजाते हैं ये, और बनारस घराना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Pandit Ajay Chakravarti is relate to which gharana? Right answer है friends option number A Patiala gharana. तो पटियाला घराना से रिलेट करते हैं अजय चक्रवर्ती, रिलेट करते हैं और हिंदुस्तानी क्लासिकल वोकलिस्ट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Kelucharan Mohapatra is a relate to which gharana? Right answer है ऑप्शन नंबर डी महारी घराना। तो महारी घराना से रिलेट करते हैं केलूचरण महापात्रा और ये उड़ीसी डांसर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Ustad Vilayat Khan is relate to which gharana? इसका राइट आंसर है friends option number A Agra gharana. तो आगरा घराना से रिलेट करते हैं उस्ताद विलायत खान और इंस्ट्रूमेंट है सितार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Shobhana Narayan is relate to which gharana? Shobhana Narayan, इसका राइट आंसर है friends option number C कालका क्षेत्र घराना, कालका क्षेत्र sorry option number C Lucknow gharana. तो लखनऊ घराना से रिलेट करती हैं शोभना नारायण और कथक डांसर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है Rama Rama Vaidyanathan is relate to which gharana? Rama Vaidyanathan, इसका राइट आंसर है option number C Thanjavur gharana. Thanjavur gharana से रिलेट करती हैं और भरतनाट्यम की डांसर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है Pandit Nikhil Banerjee is relate to which gharana? Right answer is a option number A Maihar gharana. तो मेहर घराना से रिलेट करते हैं पंडित निखिल बनर्जी। Musician इंस्ट्रूमेंट है सितार, तो सितार वादक हैं पंडित निखिल बनर्जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा Ustad Bismillah Khan is relate to which gharana? इसका राइट आंसर है friends option number C Banaras gharana. तो बनारस घराना से रिलेट करते हैं और सहनाई वादक हैं। भारत रत्न अवार्ड 2001 में दिया गया था, पद्म विभूषण 1980 में, पद्म भूषण 1968 में एंड पद्मश्री 1961 में दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है Madhavi Mudgal is relate to which gharana? Madhavi Mudgal का संबंध किस घराने से है? इसका राइट आंसर है friends option number C Lucknow gharana. तो माधवी मुदगल जो है ये है कथक डांसर और रिलेट करती हैं लखनऊ घराना से। नेक्स्ट क्वेश्चन है Bindadin Maharaj is founder of which gharana? तो बिंदादीन महाराज ये ऑप्शन ए लखनऊ घराना के फाउंडर थे। कथक डांसर हैं, डांसर कथक हैं, तो कथक से रिलेट करते हैं और लखनऊ घराना के फाउंडर इन्हें कहा जाता है बिंदादीन महाराज को। नेक्स्ट क्वेश्चन है Lachhu Maharaj is relate to which gharana? Lachhu Maharaj ये कथक डांसर हैं, डांसर थे। ऑप्शन नंबर सी डी इसका राइट आंसर रहेगा, लखनऊ घराना से रिलेट करते हैं, कथक डांस से रिलेटेड हैं, ये भी आप जरूर से याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अच्छन महाराज का संबंध किस घराने से है? Achhan Maharaj is relate to which gharana? इसका राइट आंसर है friends option number C Lucknow gharana और डांसर हैं कथक के। नेक्स्ट क्वेश्चन है श्री मनीराम पंडित का संबंध किस घराने से है? Shri Maniram Pandit is relate to which gharana? Right answer है friends option number D Mewati gharana और ये इंडियन क्लासिकल वोकलिस्ट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है Abdul Karim Khan is founder of which gharana? Abdul Karim Khan ये फाउंडर थे ऑप्शन नंबर डी किराना घराना के। Option number D is the right answer और इंडियन क्लासिकल सिंगर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए है, question for you, Pandit Bhimsen Joshi is relate to which gharana? किस घराना से रिलेट करते हैं पंडित भीमसेन जोशी? ये आपको याद, इसका राइट आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है फ्रेंड्स। एंड वीडियो अगर अच्छी लगी है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड के संग शेयर करना ना भूलें। Thank you so much for watching friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.